So finally 2023 आज चुका है वा सिफ आया नहीं है अपने साथ काफी सारे थमाकेदार अनिमे भी लेकि आया है वैसे तो 2022 भी अनिमे फैंस के लिए काफी बड़ी आसाल रहा है जहां पर हमने अनिमे और अनिमे मुवीज को काफी जादा पसंद किया है लेकिन मैं आपको बता दो कि 2023 उससे भी बहतरी नहोंने वाला है तोस्ति जहां पर हमें देखने के लिए मिलने वाले काफी सारे ऐसे एनिमे जो एनिमे को लागे रखते हैं दूसरा की इस शो को अनिमेट करने वाले है एवन पिच्चर जिन्होंने दज सेवें डेडली सेंस यह लाइन अपरेल कागो यह सामय लावेज वाज जैसे पॉपलर शो को अनिमेट किया है तीसरा इस शो की मुजिक कंपोजिशन वन अफ देखने के बाद में यह तो कह सता हूं कि इस अनीमे डैपटेशन काफी जादा से फैंड्स में तो यह बिकुल भी डिसअपॉइंट महीं करने वाली है दोस्तों वेल अगर आप सोलो लेवलिंग के बार में कुछ भी नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि सोलो लेवलिंग एक साउथ कोयन मानवा है जो की वेब कॉमिक पर बेस्ट है जिसमें 180 चैप्टर्स अवेलेबल है आउनलाइन आप कभी जाके देख सकते हैं अगर सोलो लेवलिंग की एनिमे डैप्टेशन साही रही तो मैं इतना तो जरूर केर सकता हूं कि यह अनिमे भी बन सकता है वर आप दे बैस्ट शॉनन अनिमे ऑफ दिस यार 2023 तो बी रेडी और लेवल अप यॉर एकसाइटमेंट पॉर अनिमे जुजुट्सू कैसन सीजन अनिमे में हमें 24 से लेके 26 एपिसोड तक देखने के लिए मिलेंगे फिलाल हमें इसका कोई फूल फ्लेजर ट्रेलर अभी तक देखने के लिए नहीं मिला है लेकिन पिछले साली आए वन मिनिट के कैरेक्टर इंटुडक्शन वीडियो में हमें कुछ सीजन 2 की जलक देखन स्कूल तो बिकम वन आप दे स्ट्रॉंगेस करेक्टर और भोल जुजुट्सु काइसन सीरीज जो एक्स्प्लेइन करेगा कि कैसे गोजो और गेटो एक दुसरे से टोकियो जुजुट्सु हाइब में मिलते हैं और किसी वज़ज़ से उन दोनों को अपना-पना रास्ता चुनना पड़ता है यह तो हुआ पहला आर्क और दूसरा आर्की में बात करूँ तो काफी ज़्यादा स्पेशल होने वाला जिसमें हमें ओवर दटॉप एक्शन देखने के लिए मिलेगा जो की होने वाला है शिबुआ इंसिदेंट आग जिसमें हमें सीजन वन इस दी इयर ओफ डीमन स्लेयर वैल मैं ऐसा क्यूं कह रहा हूँ फ्रॉम प्रेड्यूसिंग हाइस ग्रोसिंग जैपनिस मुवी इन दे वर्ल्ल दो डेडिकेटेट फैन बेस डीमन स्लेयर इसी को गलती नहीं कर रहा है जो एनिमे फैन्स को निराज कर सके पिसले दो सीजन दो मुवी की धमाकेदा सक्सेस के बाद डीमन स्लेयर एक लेवल और उपर जाने वाला है क्यूंकि अब हमें देखने के लिए मिलने वाला है सीरिस का मोस्ट इंपोर्टेंट आर्ग विच इस का स्टॉर्ट स्मित विलेज आर्ग जिसका हाली में 30 सेकंड का टीजर रिलीज हुआ था जिसमें हमें देखने के लिए मिलने वाल है दो नए हाशिरा पहला लव हाशिरा मित्सूरी और दूसरा मिस्थ हाशिरा म्यूचिरो अलॉग विट अवर मेन प्रोटेगनिस तांजिरो रिलीज डेट की बात करें दोस्तो तो अप्रेल 2023 में इस क्रंची रोल फन अ सीजन 2 सो फाइनली तीन साल के बाद यह एनिमे अपने सीजन 2 के साथ 10 जैनवरी 2023 में रिलीज हो चुका है दोस्तों इसका फर्स सीजन 2019 में विट सुडियो द्वारा एड़किया गया था लेकिन विट सुडियो को रिप्लेस कर दिया गया है और सीजन 2 को लेकर आ रहा है व सीजन 2 का काफी जाता बेस अबरी से इंतिसार कर रहे हैं सो एम प्रिटी मश्यूर देट विट विलेंड सागा सीजन 2 विल डॉमिनेट इन 2023 लास्ट बट नॉट दे लीस्ट अटाइक ओन टाइटन सीजन 4 पार्ट 3 अपनी जब अधा स्टोरी और एपिक प्लॉट ट्विस के लिए मश्यूर अटाइक ओन टाइटन सीजन 4 अब अपने पार्ट 3 के साथ 2023 में आखरी कदम रखने वाला है दोस्तों वैसे तो अटाइक ओन टाइटन शुरू होता है यूमन वस्स टाइटन की फाइट से लेकिन जैसे जैसे शो प्रोग्रेस करते जाता है थीम सच अच अगर शायद से अटाइक ओन टाइटन की एंडिंग चेंज कर सकता है लेकिन आप लोग इस बात से कितना ज्यादा सहमत है कॉमेंट में जरू बताइएगा दोस्तों आई होब कि अटाइक ओन टाइटन सीजन 4 का ये पार्ट आखरी बाट हो और इसे और जादा ना खीजा जाए और हमें एक बहतर एंडिंग देखने के लिए मिलें तो ये थे कुछ पांच ऐसे जबदस्त आनिम हैं जो मेरे ऑपिनेंसे 2023 में डॉमिनेट कर सकते हैं दोस्तों विससे तो मैंने कुछ पांच आनिमें कोई कवर किया है अगर मुझसे कोई आनिमें छूट चुका है तो आप इसे कॉमेंट में ज़रूर बताइएगा अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक कर देना सब्सक्राइब कर देना अगर इस चैनल पर नए आयो तो मैं मिलता हूं किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई